कांग्रेस के महासचिव और वरिष्ठ नेता jyotiraditya scindia के सामने इस समय एक नया संकट खड़ा हो गया। जी हाँ, वो संकट यह है कि मोदी सरकार ने उनका नई दिल्ली का जो बंगला है उसे खाली कराने का आदेश दे दिया है। उल्लेखनीय है कि jyotiraditya scindia चुनाव हार चुके हैं लोकसभा का, और चुनाव हारने के बाद नियमानुसार उन्हें एक महीने में बंगला खाली करना होता है। इसी को मद्देनजर रखते हुए उन्हें नोटिस जारी किया गया है कि वे एक महीने में अपना बंगला खाली कर दें। उनका बंगला 27 सफदरजंग रोड स्थित लुटियन जोन्स में था, जो कि उन्हें उनके पिता माधवराव सिंधिया के निधन के बाद मिला था। उनके निधन के बाद यहाँ पर jyotiraditya scindia रहने लगे थे और तभी से वे लगातार यहीं रह रहे थे। लेकिन इस बार मोदी लहर के आगे उनकी एक न चली और उनके ही सहायक रहे केपी यादव से उनको चुनाव हारना पड़ा। निश्चित रूप से कांग्रेस के लिए और jyotiraditya scindia के लिए चुनाव हारना एक बहुत बड़ा धक्का था। कोई सोच भी नहीं सकता था कि शिवपुरी की सबसे सुरक्षित सीट, जहां से अभी तक सिंधिया परिवार का कोई सदस्य चुनाव नहीं हारा और जहां हमेशा दबदबा रहा है, वहां पर आखिर jyotiraditya scindia चुनाव कैसे हार गए। सवाल तो इस बात का भी है कि चुनाव हारा भी तो किसी दिग्गज नेता से नहीं, अपने ही सहायक रहे एक छोटे पार्टी के राजनीतिक कार्यकर्ता केपी यादव से। कहा तो यह भी जाता है कि एक बार ज्योतिरादित्य की सेल्फी लेने के लिए केपी यादव ने रिक्वेस्ट की थी, इस पर उन्हें झिड़क कर उनकी पत्नी ने उन्हें भगा दिया था और यही बात उनको चुभ गई और वे भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गए। इसके पश्चात वे अमित शाह से मिले। अमित शाह को उन्होंने अपने दुख की बयानी की कि किस तरह से एक सेल्फी लेने के लिए उनका अपमान किया गया और इसके बाद अमित शाह ने उन्हें सक्रिय हो जाने का आदेश दिया। इसके पहले केपी यादव ने उनसे यह भी कहा कि वे चुनाव लड़कर ज्योतिरादित्य को हराने का सपना देखते हैं और अगर उन्हें अमित शाह का आशीर्वाद मिल जाए तो वे इस सपने को पूरा कर सकते हैं। अमित शाह के सामने वैसे भी शिवपुरी में कोई विकल्प नहीं था। वे जानते थे कि सिंधिया परिवार के किसी भी सदस्य को और खासकर jyotiraditya scindia को हराना बेहद मुश्किल है, लेकिन पता नहीं क्या सोचकर उन्होंने केपी यादव पर दाव लगा दिया। उन्होंने केपी यादव को न केवल आशीर्वाद दिया बल्कि यह भी कहा कि जाओ मैदान में डटे रहो।
इसके बाद जब लोकसभा चुनाव हुए और उसके जो नतीजे आए, उसने सभी को चौंका कर रख दिया। देश की राजनीति में jyotiraditya scindia की हार एक बहुत बड़ी हार मानी गई और इसने कांग्रेस को भी हिलाकर रख दिया। कुल मिलाकर ज्योतिरादित्य की सिंधिया की हार के बाद पूरा मामला गड़बड़ हो गया। अब मोदी सरकार से उन्होंने आग्रह भी किया है jyotiraditya scindia ने कि लुटियंस दिल्ली के उनके सरकारी बंगले को उन्हें ही दे दिया जाए, यानी उस बंगले का आवंटन उनके नाम पर ही रखा जाए। लेकिन मोदी सरकार ने उनके अनुरोध को ठुकरा दिया है। 2002 से लेकर 2019 के बीच गुना से लोकसभा सदस्य रहे सिंधिया के नाम पर 27 सफदरजंग रोड स्थित बंगला आवंटित था। और सबसे बड़ी बात यह है कि अब उन्हें अपना यह बंगला खाली करना होगा।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.